एक कथा भक्तमाल जी में आती है एक भक्त थे उनका नाम था धन्ना जाट बड़ी मधुर कथा है धन्ना जी की धन्ना जी की कथा ऐसे प्रारंब होती है कि सामान्ने से परिवार में धन्ना जी का जन्म हुआ देखो ये हरी प्रिये हैं इनको हरी प्रिये थे लेकिन इनकी भक्ती से फिर ऐसी स्थिति हो गई कि ये हरी को प्रिये लगने लगे तो धन्ना जी के यहां एक संत पधारे संत कि शाले ग्राम जी की सेवा चोटे बालक जो होते हैं वो संतों को या घर में कोई भी बड़े बुज़रगाम है या कोई भी स्रेश्टेजन आएं वो क्या करते हैं, कैसे करते हैं महमानों को देखते हैं बैठके तो मातमा जी अपने ठाकुर जी की सेवा करते हैं धन्ना जी जाके उनके पास में बैठ जाते पहले जल से श्नान, पर दूट से श्नान पर गी से, पर दही से, पर शहद से पंचामरत श्नान करा के बढ़िया इत्र लगा के ठाकुर जी को उर्दपुंड तिलग लगा करके माला तुलसी पदरा के विराजमान कर दिया धन्ना जी को इतनी अच्छी लगी ये सेवा रोज बैठ जाते पूरी रात रोते अपनी मा से कहते मैया ये सुबह कव होगी क्यों वह सुबह होते ही बाबा के पास जाऊंगो उनकी सेवा देखूंगा कैसे करते हैं तो धन्ना जी रोज सेवा देखते बड़े खुश होते जैसी मात्मा का जाने का समय आया धन्ना जी बिखर गए कहां जा रहे हो आप बोले बिटा अब हो गई हमाई सेवा पूरी अब हम जा रहे हैं फिर आएंगे कुछ साल बाद धन्ना जी बोले तो आप चले जाओ इनको छोड़ जाओ यहीं पर यह ठाकुर जी यही रहे आए मैं इनकी सेवा करूंगा बाब बोले अरे तुम छोटे बालक हो तुमसे सेवा बनेगी नहीं बेटा तुम जिद मत करो धन्ना जी तो रोने लगए बोले नहीं मैं सेवा करूंगा मुझे तो यह चाहिए जैसे कोई वस्तू के लिए बालक जिद करता है जैसे धन्ना जी ठाकुर जी के लिए जिद करने लगे माता पिता परिशान मात्मा अलग परिशान क्या करें ओ इतना रोम है इतना रोम है कि महराज पुरा घर अधर कर दिया महले वाले तक के खटे हो गए क्या हो गया जी के मात्मा जी जा रहे है उनके ठाकुर जी बाहरा है अ adult transportation किसी में यह हिम्मत भी नहीं कि मात्मा से तो कहके देगा और कोई वस्तू हो तो यह भी कह देते हैं लोग दे जाओ चलो हम दूसरी देते जातरसख घैकष की इतने मात्मा भार गए और गोल-गोल काले से दिखने वाला एक पत्थर उठा लाए उसमें बढ़िया घीवी लगा करके और इत्र लगा के सुगंदित कर दिया उर्दपुंड तिलक लगा दिया ठाकुर जैसा और अपने ठाकुर जी तो नीचे एक छोटे सिंगासन पर विर स्धड़ना जी कि उन्हीन के ठाकुर छहीं मात्मा मौले लाला देख जो कि विनध्या उपर संगासन पर बड़े ठाकुर जीए और नीचे छोटे धाकुर जी भा को बड़े वाले जो तो है राजा ठाकुर और चोटे वाले जो नीचे बैठें ना यह सिपाई ठाकुर अब बता मेरी तो मुए तो राजा ठाकुर ज्यादा बढ़िया लग रहे हैं मैं तो उनको ले जाओंगा लेकिन फिर्याद रही हो जब जब मैं आओंगा तब तब मेरे ठाकुर जी उपर सकते बैठेंगे तेरे वाले नीचे बैठेंगे क्योंकि तुस्पाई ठाकुर जी माग रहा है और मेरे ठाकुर जी तो राजा ठाकुर है अब बालक को उस भाव से समझाया तो धन्ना जाट अब नहीं मैं तो राजा ठाकुर लोंगा आप ले जाओं सिपाई को और तक छूट गया लेकिन यहां तो अब भक्ति प्रारंब होई थी धन्ना जी के बाकी सेवा तो बाद की बात है ठाकुर जी भी असली नहीं थे धन्ना जी के सामान्य पत्थर था और धन्ना जी उनकी सेवा करते रात पर मैया से के तो मैया पूजा की सामगरी मगावना मुझे ठाकुर जी की सेवा करनी है मैया केती सुबह मगा दूंगी सुबह पीछे पढ़ जाते वो साम को मगा दूंगी शाम को पीछे पढ़ जाते वो सुबह मगा दूंगी रोज टाल देती एक दिन धना जी अंसन पढ़ बैद ननने से भोजन नहीं करें दूद्ध नहीं पिवेंख अब तो यह ना-र। इन रात में वह शुळ सोय भी नहीं मैया से बस यह कहें पूजा कि स्वामिगरी मंगायो पूजा की सामिक्ग्री मगाओ मा ने सहिज बाब से कह दिया तेरे ठाकुर जी और तु इनका सेवक सामिक्ग्री मैं क्यों लाओं अपने आपकर अभी वस्था धन्ना जी निकल पड़े महराज पुश्प लियाए तोड़ करके तुलसी लियाए बड़िया सुंदर माला बना ली नन्ने से बालक न जैसी उनको खेल खेल में सेवा करते हैं वैसी सेवा करते थे ठाकुर जी को तिलक लगाना है कहां से तिलक लाम है तो बाहर गए एक इंट फूटी पड़ी थी लाल-लाल उसी इंट को लाए पानी में घोल-घोल के घिस-घिस के उसी से तिलक बना दिया इंट को घिस करके उसका तिलक श्री ठाकुर जी को लगाया ऐसी सेवा करने लगे अपने संगी रखें अपने संगी सुलाम है मतलब खेल-खेल की सेवा थी केवल घरवालों को लगता था कि भईया दुनिया के लोग खिलोने से खिलते हैं हमारा धन्ना जो है ये पत्थर को भगवान समझके खिलो नमा इनसे खिला है बड़ा होगा तो बुद्धिया जाएगी परन्तु किसी को क्या पता था कि भईया ऐसा भक्ती का बीज पिरो दिया है धन्ना जी के हिरदे में धन्ना जी भोग लगाते और भोग लगाने के बाद में पर्दा लगा करके महीं बैट जाते और बैट करके प्रतिक्षा करते कि ठाकुर जी पा रहे होंगे प्रदीर एसे परदा आटा के देखते अच्छा अभी पाई नहीं ठीक है फिर बैट जाते फिर प्रतिक्षा करते कब पाएंगे खूब देर हो गई नहीं पाई तो ठाकुर जी से बोले आप रोज भोजा नदूरा छोड़ देते हो मैं बभुजा न थूड़ा छोड़ देता हूं मेरी मैया मुझे बहुत मारती है लेकिन मात्मा जी मुझे ये बता के नहीं गए कि वो मैं आपके संकर सकता हूं कि नहीं धन्ना जी के उस प्रिय भाव भक्ती भाव पर ठाकुर जी रीजने लगे एक दिन तो धन्ना जी हट करके बैठ गये यदि आपने नहीं पाया तो मैं भी नहीं पाऊंगा धन्ना जी ने थोड़ी देर देखा थाली यथावत रख्ये नहीं पा रहे तो ठाकुर जी की तरफ कमर करके लेट गये तो ठीक है तो आज मैं भी भूका सूंगा इतने महीं जैसे उंगली को कोई जोर से चाटे तो चट चट आवाज आती है ना ऐसी चाटने की जोर जोर से आवाज आने लगी धन्ना जी बोले ये चपचप खा कौन रहा है योरी ऐसे चटकारे लेले करके कौन उंगली चाट रहा है जैसी परदा आटा करके देखा तो नील माधव भगवान बैट करके धन्ना जाटकी उस थाली में से प्रशाद पा रहे थे दर्शन किये जब शाम सुन्दर के आहा है मोहित हो गये ऐसा नील वरन ठाकुर जी का कटाक्ष नेत्र बढ़िया सुन्दर गुंगराली केशों की गूद बनाकर के उसमें मोर पंख लगा रखा है जैसे धन्ना जाट छोटे वैसे ठाकुर जी भी छोटे से नन्ने से गुपाल जी आ गए और जैसे मानुप पूरे हाथ में सान लेते न सबजी छोटे बालक ऐसे ठाकुर जी न माखन मिस्री और सारी सबजी सान नकी है और खूब प्रहें से चाट चाट करके पा रहे है धन्ना जाट बड़ा प्रसंद हो गया आप तो बड़े प्यारे हो आजा प्रत्यक्ष मेरे सामने आ गए ठाकुर जी धीरे धीरे अब धन्ना जाट के सखा बनने लगे धन्ना थोड़ा बड़ा हुआ गव चराने बचड़ा बचिया चराने जाता तो अपने शाले ग्राम जो शाले ग्राम थे ही नहीं अब कोई नहीं है ठाकुर जी प्रगट हो जाओ तो ठाकुर जी प्रगट हो जाते धन्ना के साथ प्रेम से पाते धन्ना जी उन्ही ठाकुर जी को ले करके चले गए ठाकुर जी आज बोले धन्ना तू तो मेरी बड़ी सेवा करे पर मेरों भी मन करें कि मैं भी तिरी सेवा करूं धन्ना जी बुले ठाकुर जी ये उचित नहीं है आप भगमान हूँ आप एक इश्वर तत्व हो आपकी सेवा हम करें अच्छा लगता है पर आप हमारी सेवा करो ये कहां की शोग है ठाकुर जी बुले नहीं धन्ना हम तो तुमारी सेवा करेंगे हमें बताओ हम क्या करें और भगमान वाली बात थोड़ेए यहां तो सखा हैं आप हमारे सखाव हमारे सखाव सखा तो आपस में मिल बांट के सब काम करें बता भगमान हम का करें दन्ना जाट बोले तो फिर एक काम करो आप अमरी गईया चराओ ठाकुर्ज बोले ये तो हमारे जनम जनम को काम है ये तो हम बड़ी निपुणता से करेंगे और बंदू यही होता दन्ना जाट अपने घर से गईया लेके जाता और बंद में जाकर के ठाकुर्जी को जैसी भार पदराता इतने में ब्रक्ष के पीछे से ठाकुर्जी आ जाते ठाकुर्जी के दन्ना अब तु जा जाके आराम कर हम गईया चरा देंगे और सारी गईया ठाकुर्जी चराते शाम का समय जब होता तब धन्ना जी जाते मात्मा आके बोले और बताओ भाई धन्ना अरे गुरुजी आये गुरुजी जै़ो गुरुजी प्रणाम आपके चरणन में और बताओ वो कहां हैं तुमारे राजा भगवान बोले बगवान तो गईया चिह गहें अभी इसमय तो गईयाश्राँ नें का है न गईयाश्रावे जामें वह रोज मात्मा बोले दो कुछ भी बोलता है अभी बाला की यह चोटा यह अभी मातः पता है बोले कहां बता है ऐसी यह की सोच है गईयाश्र ने छोड़एआ वैं पतों न कहां साम को ले आवें उने अरे गुरुजी ये लोग मानते नहीं है मेरी बात गुरुजी बोले तो फिर वो वो शिला कहा है जो हमने तुमको दीती बोले उनी की तो कह रहा हूं गुरुजी वो गया चराने गए है गुरुजी बोले ये तो कुछ भी कह रहा है नहीं नहीं गुरुजी आप विराजो मैं आपको एक एक बात बताऊं और उसने सारी बाते बताईं ठाकुरुजी कैसे चिटकारे लेके भोजन करते हैं क्या क्या उससे बातें करते हैं कैसे उसके सांग खेलते हैं वो थाकुर जी की पिद्डी पे चड़ जाता है ऐसा मदरभाव प्रस्तुत करें और गुरु जी बेट के सुनते जाएं बूले कि इतनी बड़ी बड़ी बातें जूट मैं तो नहीं बोल सकता बोलब गुरु जी मुझे पता है मात्ढ़ पता की तरह आप भी मुझे बरोसा नहीं कर रहे हैं आपको नहीं विश्वा चलो मैं देखाउं आपको बहुँ मेरे ठाकुर जी गईा चरा रहे है गुरु जी को लेकर के 1 में गया तो 1 में गईा चर रही है बोले कहा है तेरे ठाकुर जी अरे देखो वो दोरी गई है कि पीछे-पीछे हां के रहें वाकू पीछे-पीछे चलने जाओ नहीं अब के देखो demain के दोरू जी भागवान जी को नहीं देखेंगे हम अम बस तुमकोई देखेंगे तुमारे सखांसे तुमके और मोकू एक दूसरे से मिलवावे बारी तो गुरुजी है गुरुजी ये दी मुझको नहीं देके जाते आपको तो आप मुझे कैसे मिलते मेरे गुरुदेव हैं इन्हों नहीं तो मुझको दिया था आपको ठाकुरुजी रीज गए पुना पुना धन्ना को इरदे से लगाए इसकी भक्ति ऐसा भाव इतने में ही नील माधव नील मनी ठाकुरुजी प्रगट हो गए और जैसे ही प्रगट हुए दूर खड़े गुरुदेव के एक एक रोम बिलखने लगा रोने लगे और धन्ना के चरणों में प्रणाम किया बोले हम सच्चे शाले ग्राम से प्रगट नहीं कर पाए तूने सामान्य पत्थर से प्रगट कर दिया ठाकुरुजी को हम चपन भोग पदरा करके ठाकुरुजी को प्रगट नहीं कर पाए तू बेसर की रोटी खवा के ठाकुरुजी को चटकारे दिलवाता है हम यहां ठाकुर जी से प्रार्थना करते हैं कभी त्रिभंग लली से सीधे लली भी बन जाओ नेक पूरे दिना योई खड़े रहो दर दे जाते हो को हाथ मने खाथ सीधे कल लिए तू ठाकुर जी से गया चरवा रहा है अपनी धन्य है धन्ना तेरी भक्ति को ठाकुर जी को ऐसे प्रिय भाव अच्छे लगते हैं आप नियम कितने करते हो आप साधना कितनी करते हो आप जब कितने करते हो आप वरत कितने करते हो यह विशेश बात नहीं है पर दस मनेट भी ठाकुर जी के सन्मुक बैठते हो किस भाव से बैठते हो वह भाव प्रिय है ठाकुर्ची भाव का सेवन करते हैं